हेलो फ्रेंड टेक फर फन यूट्यूब चैनल में आपका पेस उजागत है दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कि सोलर फेंस मसीन क्या है जिसको हिंदी में जटका मसीन भी कहा जाता है इस मसीन के माध्यम से हमारे किसान भाई बहुत ही असानी से अपने खेतों को सुरक्षित रख सकते हैं तो चलिए जानते हैं इस मसीन के बारे में और इसकी कोष्ट के बारे में और यह कैसे ऑपरेट होता है यह सारी जानकारी आपको हम इस वीडियो में देंगे तो इस वीड चालिस वाट यह छोटा सेक्स लोग फिलेट है जिसका कोश्ट लमसंग तीन हजार चारहजार के असपास होता है और इसका जो आउटपुट है इसका आउटपुट आप निकाल के सिंप्ली एक बेटरी में डाल दें अब आप अगर यहाँ पर देखे कि बेटरी का कैपसिटी क्या है तो यह बेटरी 40 MP रावर की है और सीटेन चार्ज को सपोर्ट करती है यहाँ पर कंपनी के तरफ से 36 महिने का वारंटी भी दिया गया और इस बेटरी का जो प्राइस है वो सारित 3,000 है दोस्तों अब इस बेटरी का जो आउटपुट है इसे आप सिंपली फैंस गार से पालतू जानवर जैसे कुत्ते गाई बकरी भी खेतों के आसपास नहीं आते हैं और जहां बंदर का सिकायत है वो बंदर भी जड़के के डर से इसके नजदीक नहीं आते हैं तो दोस्तों यह सिस्टम बहुत असानी से फसलों की सुरक्षा परदान करती है और इस सिस्ट करें उसे मैं आपको बता देता हूं तो आप इसे सोलर के साथ डायट कनेक्ट कर सकते हो तो यह चार्जिंग बल्ब जो यह ग्रीन है यह आपको इंडिकेट जलता रहेगा इस मसीन में साहिरन लगा हुआ है अगर आपका तार कहीं से लिकेज होता है या फिर कोई जानवर आके उस पर टच करता है तो आपका साहिरन जोड़ जोड़ से बजएगा आप यह मिडिल वाले स्वीच से ओटो मोट पर भी डाल सकते हो कि आप इसे 12 गंटे के लिए तो हम इसे only रात में ही इसमें करने चोड़ते हैं इसलिए हमारा स्वीच 12 में कौन है तो चलिए अब इ तो यह मसीन का पूढ़ पूध है एक है अर्थ एक है अर्थ कर देंगे जो पानी के नजदीग हमें इसे गारन होता है और दूसरा आउट्पूड जो है रेड़ वायर जुसे वायर भी करते है उसे आपको simply अपने फेंस या बाउंडरी में लगाने है आप जितने चाहिए conductor यूज़ कर सकते हो हमने यहां दो conductor यूज़ किया है इसलिए यहां पर दो तारों का इस्तेमाल किया है तो एक तार पर हमने हमारे output को जोड़ दिया है और बाद में दूसरी जगा हम इसे आपस में कर दिया है तो दोनों conductor में current follow होना शुरू हो गया है अब फसल को सुरिक्षित करने के लिए मसीन को on करना है तो मसीन को on करने के लिए बैटरी का जो टर्मिनल है वहां से एक सिंपल वायर निकाल लिए आउटपूट के तोर पे और मसीन में इंपूट कर दीजिए हम अभी इस मसीन को operate करने के लिए बैटरी का आउटपूट ही यूज कर रहे हैं solar का आउटपूट यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि solar का आउटपूट बैटरी को चार्ज करने के लिए लगा के रखे हैं और इस switch को on करते ही आपको यहां पर red जो LED है वह बिलिंगिंग करना सुरू हो ज पर जटका लग सकता है और आपका साइरन भी बईना शुरू हो जाएगा तो यह कैसे वर्क करता है तो यह high voltage low current पर वर्क करता है इसका जो current है यह 280 milli ampere के आसपास होता है जो की जटका देने के लिए काफी है मतलब electric शोग दे सकता है लेकिन किसी की जान नहीं ले सकता है इसलिए यह machine पूरी तरह से safe है इससे कोई नुकसान नहीं है जानवर को भी कोई इससे नुकसान नहीं होता है मैं आपको यहां पर electrical connection डाइग्राम भी दिखा दे रहा हूं आप इससे देख सकते हैं और अगर आप इससे purchase करके लाते हो तो आपको connection करने में कोई दिक्केत नहीं आएगी आपका total cost जो पर जाएगा वो machine का जो cost है वो 3000 है बैटरी का सारे 3000 और solar panel 40 watt का 3000 मतलब total आपका 9000 के आसपास cost पर जाएगा अगर इससे आप इस्टोल करना चाहते हो तो तो दोस्तों उमेद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों का साथ शेयर करें और हाँ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही informatic वीडियो के लिए चैनली बात अमधी लगा है चाहिए ऊडेंस जर्दा जर्काल लगा यार करना करेंट भई बहुत मारती है यार